अध्याय एक भाग एक, साधकों को सबसे पहले भगवान कैसे मिले? परिचय प्रस्तावना। श्री श्री परमहंस योगानंद जी। हम आसानी से समझ सकते हैं कि मनुष्य ने सबसे पहले चिकित्सा विज्ञान की कल्पना कैसे की। वह शारीरिक रूप से पीड़ित था और इसलिए उसने खुद को ठीक करने के लिए एक तरीका खोजा। लेकिन मनुष्य ने ईश्वर के बारे में जानने की कोशिश कैसे की? ये प्रश्न गहन चिंतन की गुंजाइश देता है। भारत के वेदों में हमें ईश्वर की सबसे प्रारंभिक सच्ची अवधारणा मिलती है। भारत ने अपने ग्रंथों में दुनिया को अमर सत्य दिए हैं जो समय की कसौटी पर खरे उतरे हैं। प्रत्येक भौतिक आविष्कारक भौतिक आवश्यकता से प्रेरित होता है, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। इसी प्रकार आवश्यकता से प्रेरित होकर भारत के प्रारंभिक ऋषि उत्साही आध्यात्मिक साधक बन गए। उन्होंने पाया था कि आंतरिक संतुष्टि के बिना कोई भी बाहरी सौभाग्य स्थायी खुशी नहीं ला सकता है। तो फिर कोई खुद को वास्तव में खुश कैसे रख सकता है? यही वह समस्या है जिसे भारत के बुद्धिमान लोगों ने हल करने का बीड़ा उठाया। प्रकृति के तीन पहलू। प्रागैतिहासिक काल में ईश्वर की पूजा मनुष्य द्वारा प्रकृति की विभिन्न शक्तियों के भय से शुरू हुई। जब अत्यधिक बारिश हुई तो बाढ़ ने कई लोगों की जान ले ली। भयभीत होकर मनुष्य बारिश, हवा और अन्य प्राकृतिक शक्तियों को देवता मानने लगा। बाद में मानव को एहसास हुआ कि प्रकृति तीन तरीकों से काम करती है: रचनात्मक, संरक्षक और विघटनकारी। समुद्र से उठने वाली लहर रचनात्मक स्थिति का उदाहरण देती है। एक क्षण के लिए समुद्र तट पर रहकर ये परिरक्षक अवस्था में है और वापस गहराई में डूबकर विघटनकारी अवस्था से गुजरता है। जिस प्रकार यीशु ने शैतान में व्यक्त बुराई की सार्वभौमिक शक्ति को देखा, उसी प्रकार महान ऋषियों ने सृजन, संरक्षण और विघटन की सार्वभौमिक शक्तियों को निश्चित रूपों में देखा। पुराने ऋषियों ने उन्हें ब्रह्मा निर्माता, विष्णु संरक्षक और शिव विनाशक नाम दिया। इन आदिम शक्तियों को सृष्टि के उसके अनंत नाटक को प्रकट करने के लिए अव्यक्त आत्मा के प्रक्षेपण के रूप में बनाया गया था, जबकि वह सृष्टि से परे भगवान के रूप में उनकी चेतना के पीछे हमेशा छिपा रहता है। ब्रह्मांडीय विघटन के समय में सारी सृष्टि और उसकी विशाल सक्रिय शक्तियां वापस आत्मा में विलीन हो जाती हैं। वहां वे तब तक आराम करते हैं जब तक कि महान निर्देशक द्वारा उनकी भूमिकाओं को दोबारा निभाने के लिए दोबारा नहीं बुलाया जाता। ब्रह्मा, विष्णु और शिव के बारे में एक कहानी। भारत में ब्रह्मा, विष्णु और शिव को लेकर एक कहानी प्रचलित है। वे आपस में अपनी अपार शक्ति का बखान कर रहे थे। अचानक एक छोटा लड़का आया और ब्रह्मा से कहा, आप क्या बनाते हैं?
सब कुछ, ब्रह्मा ने भव्यता से उत्तर दिया। लड़के ने बाकी दोनों देवताओं से पूछा कि उनका काम क्या है। उन्होंने उत्तर दिया, हम हर चीज को संरक्षित और नष्ट करते हैं। युवा आगंतुक अपने हाथ में टूथपिक के आकार का पुआल का एक टुकड़ा पकड़े हुए था। उन्होंने उसे ब्रह्मा के सामने रखकर पूछा, क्या आप इस तरह का एक तिनका का टुकड़ा बना सकते हैं? विलक्षण प्रयास के बाद ब्रह्मा को आश्चर्य हुआ कि वह ऐसा नहीं कर सकते थे। बालक फिर विष्णु की ओर मुड़ा और उससे उस भूसे को बचाने के लिए कहा, जो धीरे धीरे लड़के की स्थिर निगाहों के नीचे घुलने लगा था। इसे एक साथ रखने के विष्णु के प्रयास निरर्थक थे। अंत में छोटे अजनबी ने भूसे का टुकड़ा फिर से उत्पन्न किया और शिव से इसे नष्ट करने के लिए कहा। लेकिन शिव की तरह इसे नष्ट करने का प्रयास करें, छोटा सा तिनका बरकरार रहा। छोटा लड़का फिर ब्रह्मा की ओर मुड़ा, क्या आपने मुझे बनाया? उसने पूछा। ब्रह्मा ने सोचा और सोचा, उसे याद नहीं आ रहा कि उसने कभी यह अद्भुत बच्चा बनाया हो। अचानक लड़का गायब हो गया। तीनों देवता अपने भ्रम से जागे और उन्हें याद आया कि उनकी शक्ति के पीछे एक महान शक्ति है। भगवान, सर्वोच्च कारण। पश्चिमी दुनिया में ईश्वर का विचार कारण और प्रभाव के नियम के अवलोकन के माध्यम से विकसित हुआ। मनुष्य पृथ्वी से सामग्री लेकर और उन्हें पूर्वकल्पित विचार के अनुसार आकार देकर वस्तुओं को भौतिक बना सकता है, इसलिए यह निष्कर्ष निकालना उचित प्रतीत हुआ कि यह संपूर्ण ब्रह्मांड विचारों से ही बना होगा। इससे यह अवधारणा जन्मी कि हर चीज़ पहले एक विचार के रूप में अस्तित्व में रही होगी। किसी को वह पहला विचार या ब्रह्मांडीय योजना बनानी होगी। इस प्रकार कारण और प्रभाव के नियम की सादृश्यता के माध्यम से बुद्धिमान लोगों ने तर्क दिया कि एक सर्वोच्च कारण होना चाहिए। विज्ञान ने जान लिया है कि सभी पदार्थ अदृश्य निर्माण खंडों, इलेक्ट्रॉनों और प्रोटॉन से बने होते हैं, जैसे एक घर ईंटों से बना होता है। लेकिन कोई यह नहीं बता सकता कि क्यों कुछ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन लकड़ी बन जाते हैं और अन्य मानव हड्डी बन जाते हैं, इत्यादि। कौन सी बुद्धिमत्ता उनका मार्गदर्शन करती है? प्रश्न पूछने की यह पंक्ति भौतिक वैज्ञानिकों के अभूतपूर्व संसारों की प्रकृति के सिद्धांतों में भी ईश्वर के लिए जगह देती है। भारत के ऋषियों का कहना है कि हर चीज़ अपने स्रोत ईश्वर से उत्पन्न होती है और उसी में वापस चली जाती है।
व्यवस्था और सद्भाव का प्रमाण हर जगह है। यह मानते हुए कि प्रत्येक मनुष्य पदार्थ और मन का एक मिश्रण है। शुरुआती पश्चिमी विचारकों का मानना था कि दो स्वतंत्र शक्तियों का अस्तित्व है, प्रकृति और मन। बाद में वे खुद से पूछने लगे, प्रकृति में हर चीज एक विशेष तरीके से क्यों व्यवस्थित है? मनुष्य का एक हाथ दूसरे से लंबा क्यों नहीं होता? तारे और ग्रह टकराते क्यों नहीं? हर जगह हम ब्रह्मांड में व्यवस्था और सामंजस्य का प्रमाण देखते हैं। उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि मन और पदार्थ दोनों अलग और संप्रभु नहीं हो सकते, एक ही बुद्धि को सभी पर शासन करना चाहिए। इस निष्कर्ष ने स्वाभाविक रूप से इस विचार को जन्म दिया कि केवल एक ही ईश्वर है, जो कारण और पदार्थ और उसके भीतर और पीछे की बुद्धि दोनों है। जो व्यक्ति परम ज्ञान प्राप्त कर लेता है उसे पता चलता है कि सब कुछ आत्मा है, संक्षेप में, हालांकि अभिव्यक्ति में छिपा हुआ है। यदि आपके पास धारणा होती तो आप हर चीज में भगवान को देखते। तो फिर सवाल यह है कि साधकों ने सबसे पहले उन्हें कैसे पाया? शुरुआती कदम के रूप में उन्होंने दुनिया और पदार्थ के साथ तत्काल संपर्क बंद करने के लिए अपनी आंखें बंद कर लीं, ताकि वे इसके पीछे की बुद्धिमत्ता की खोज पर अधिक ध्यान केंद्रित कर सकें। उन्होंने तर्क दिया कि वे पांच इंद्रियों की सामान्य धारणाओं के माध्यम से प्रकृति में ईश्वर की उपस्थिति को नहीं देख सकते, इसलिए वे अधिकाधिक एकाग्रता द्वारा उसे अपने भीतर महसूस करने का प्रयास करने लगे। आखिरकार उन्होंने पता लगा लिया कि सभी पांच इंद्रियों को कैसे बंद किया जाए, इस प्रकार अस्थायी रूप से पदार्थ की चेतना को पूरी तरह से खत्म कर दिया जाए। आत्मा का आंतरिक संसार खुलने लगा। प्राचीन भारत के उन महान लोगों के लिए जो इन आंतरिक जांचों में अविचल रूप से लगे रहे, भगवान ने अंततः स्वयं को प्रकट किया। भक्ति और सही गतिविधि भगवान का ध्यान आकर्षित करती है। इस प्रकार संतों ने धीरे धीरे भगवान के बारे में अपनी धारणाओं को उनकी धारणा में बदलना शुरू कर दिया। यदि तुम उसे जानना चाहते हो तो तुम्हें भी यही करना होगा। आप अपनी प्रार्थनाओं पर अधिक समय तक नहीं टिकते। सबसे पहले आपके पास ईश्वर की एक सही अवधारणा होनी चाहिए, एक निश्चित विचार जिसके माध्यम से आप उसके साथ एक रिश्ता बना सकते हैं। और फिर आपको ध्यान करना चाहिए और तब तक प्रार्थना करनी चाहिए जब तक कि वह मानसिक अवधारणा वास्तविक धारणा में न बदल जाए। तब तुम उसे जानोगे। यदि तुम दृढ़ रहोगे तो प्रभु आएंगे। दिलों का खोजी सिर्फ आपका सच्चा प्यार चाहता है। वह एक छोटे बच्चे की तरह है, कोई उसे अपनी सारी संपत्ति दे सकता है और वह उसे नहीं चाहता, और दूसरा उससे चिल्लाता है।
हे भगवान, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। और वह उस भक्त के हृदय में दौड़ते हुए आते हैं। किसी गुप्त उद्देश्य से भगवान की तलाश न करें, बल्कि भक्ति के साथ उनसे प्रार्थना करें, बिना शर्त, एक केंद्रित, स्थिर भक्ति। जब उसके प्रति आपका प्रेम आपके नश्वर शरीर के प्रति आपके लगाव जितना महान होगा, तो वह आपके पास आएगा। प्रभु की खोज में भक्ति के बाद सक्रियता का महत्व है। कुछ लोग कहते हैं, ईश्वर शक्ति है, इसलिए आइए हम शक्ति से काम करें। जब आप ईश्वर को अपने मन में सर्वोपरि रखते हुए अच्छा करने में सक्रिय होते हैं, तो आप उसे इस तरह से महसूस करेंगे। लेकिन अच्छा करने में भी गलत के साथ साथ सही गतिविधि भी होती है। एक उत्साही चर्चमैन जो केवल अपने अहंकार को संतुष्ट करने के लिए अधिक से अधिक लोगों को अपनी मंडली में लाता है, वह उस गतिविधि के माध्यम से भगवान को खुश नहीं करेगा। दिव्यवासी की उपस्थिति का एहसास करना हर दिल की पहली इच्छा होनी चाहिए। ये तब होता है जब आप लगातार निस्वार्थ भाव से भगवान के प्रेम प्रेरित विचारों के साथ हर कार्य करते हैं कि वह आपके पास आएंगे। तब आपको एहसास होता है कि आप जीवन का महासागर हैं, जो प्रत्येक जीवन की छोटी सी लहर बन गया है। गतिविधि के माध्यम से भगवान को जानने का यही तरीका है। जब आप प्रत्येक कार्य में कार्य करने से पहले, कार्य करते समय और उसे समाप्त करने के बाद उसके बारे में सोचते हैं, तो वह स्वयं को आपके सामने प्रकट करेगा। तुम्हें कार्य अवश्य करना चाहिए, परंतु परमेश्वर को तुम्हारे माध्यम से कार्य करने दो, ये भक्ति का सर्वोत्तम भाग है। यदि आप लगातार सोच रहे हैं कि वह आपके पैरों के माध्यम से चल रहा है, आपके हाथों के माध्यम से काम कर रहा है, आपकी इच्छा के माध्यम से पूरा कर रहा है, तो आप उसे जान लेंगे। आपको भेदभाव भी विकसित करना चाहिए, ताकि आप उसके बारे में बिना सोचे किए गए कार्य की तुलना में आध्यात्मिक रूप से रचनात्मक, ईश्वर चेतन गतिविधि को प्राथमिकता दें। ध्यान गतिविधि काम का उच्चतम रूप है। ध्यान गतिविधि काम भक्ति या तर्क से भी बड़ा है। वास्तव में ध्यान करने का अर्थ केवल आत्मा पर ध्यान केंद्रित करना है। ये गूढ़ ध्यान है। ये गतिविधि का उच्चतम रूप है जिसे मनुष्य कर सकता है, और यह ईश्वर को खोजने का सबसे संतुलित तरीका है। यदि आप हर समय काम करते हैं तो आप यांत्रिक हो सकते हैं और अपने कर्तव्यों की व्यस्तता में उसे खो सकते हैं, और यदि आप उसे केवल भेदभावपूर्ण विचार के माध्यम से खोजते हैं तो आप उसे अंतहीन तर्क की भूलभुलैया में खो सकते हैं, और यदि आप केवल ईश्वर के प्रति भक्ति विकसित करते हैं तो आपका विकास केवल भावनात्मक हो सकता है। लेकिन ध्यान इन सभी दृष्टिकोणों को जोड़ता और संतुलित करता है। काम करो, खाओ, चलो, हंसो, रो, ध्यान करो केवल उसके लिए।
यही जीने का सबसे अच्छा तरीका है। ऐसा करने से आप वास्तव में उसकी सेवा करने, उससे प्यार करने और उसके साथ संवाद करने में प्रसन्न होंगे। जब तक आप भौतिक शरीर की इच्छाओं और कमजोरियों को अपने विचारों और कार्यों पर नियंत्रण करने देते हैं, तब तक आप उसे नहीं पा सकेंगे। हमेशा अपने शरीर के स्वामी बने। जब आप चर्च या मंदिर में बैठते हैं तो आपको शायद थोड़ी भक्ति और थोड़ी भेदभावपूर्ण धारणा महसूस होती है, लेकिन ये पर्याप्त नहीं है। यदि आप वास्तव में उसकी उपस्थिति से अवगत होना चाहते हैं तो ध्यान की गूढ़ गतिविधि आवश्यक है। आप सोच सकते हैं कि दो घंटे के ध्यान के बाद मैं इतना ऊब जाऊंगा कि मैं मर जाऊंगा। नहीं, मुझे दुनिया में अपने इस ईश्वर से अधिक मादक कोई चीज़ नहीं मिली। जब मैं अपनी आत्मा की उस पुरानी शराब को पीता हूँ, तो मेरे दिल में खुशी की लहर दौड़ जाती है। दिव्य आनंद हर किसी में है। सूर्य की रोशनी कोयले और हीरे पर समान रूप से चमकती है, लेकिन हीरा प्रकाश को प्रतिबिंबित करता है। ऐसे पारदर्शी दिमाग होते हैं जो आत्मा को जानते हैं और प्रतिबिंबित करते हैं। इस प्रकार ध्यान की गूढ़ क्रिया में आपके पास ईश्वर को जानने के रहस्य का समाधान है। आप जो करते हैं उसके लिए मैं आपको दोषी नहीं ठहराता, बल्कि जो आप नहीं करते उसके लिए दोषी मानता हूँ। आपको लगता है कि आपके पास भगवान के लिए समय नहीं है। मान लीजिए कि प्रभु आपकी देखभाल करने में बहुत व्यस्त थे, तो क्या अपने मन को इंद्रियों और आदत की मृग तृष्णा से मुक्त करो। स्वर्गीय पिता नहीं चाहते कि आप, उनके बच्चे, अब और कष्ट सहें। जिस संवेदी भ्रम में आप रहते हैं उसे दूर करना होगा। आपको ईश्वर को जीवन की सर्वोच्च आवश्यकता के रूप में समझना चाहिए। मर्यादाओं की, अंधेरी आदतों की और यांत्रिक दिनचर्या की बेड़ियां तोड़ दो। मैं किसी मनुष्य की निंदा नहीं करता, केवल मनुष्य के अविश्वास और ईश्वर के प्रति विस्मृति की। ध्यान की तकनीक का प्रयोग करके उसे जाना जा सकता है। तब वह तुम्हारे मन में बुद्धि बनकर और तुम्हारे हृदय में खुशी बनकर धड़केगा, और तुम पहले से कहीं अधिक सक्रिय और अधिक सफल हो जाओगे। प्रियो, मैं भी कभी तुम्हारे जैसा था। मैं सच्चाई और खुशी की तलाश में पृथ्वी पर चला, फिर भी हर चीज़ जिसने मुझे खुशी का वादा किया था उसने मुझे दुख दिया, और इसलिए मैं भगवान की ओर मुड़ गया। आप सभी को अपनी दिव्यता की खोज करनी चाहिए और अपने लिए परमेश्वर का राज्य जीतना चाहिए।
स्वयं ही आपका रक्षक है। ये गूढ़ सत्य क्षण भर की प्रेरणा के लिए नहीं है, बल्कि इन्हें अपने उच्चतम लाभ के लिए आत्मसात और व्यवहारिक बनाया जाना चाहिए। काश लोगों को पता होता कि उनकी भलाई किसमें है। गलत कार्य करने वालों के लिए आत्मा ही शत्रु है। स्वयं से मित्रता करो और स्वयं तुम्हें बचाएगा। आपकी आत्मा के अलावा कोई अन्य रक्षक नहीं है। अज्ञानता और बुरी आदतों की बेड़ियां आपको बांधे रखती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप अपनी गलत आदतों को अपनाने के लिए कृतसंकल्प होते हैं, जिससे आपको कष्ट होता है। काश आप जीवन को थोड़ा आगे की कल्पना करते, कहीं ऐसा न हो कि समय, वह बहुमूल्य समय जो तुम्हें दिया गया है, व्यर्थ ही नष्ट हो जाए। हिंदुओं में एक कहावत है, बच्चा खेल में व्यस्त है, युवा सेक्स में व्यस्त है और वयस्क चिंताओं में व्यस्त है। कितने कम लोग भगवान में व्यस्त हैं। इस काल्पनिक आशा को खत्म कर दें कि खुशी सांसारिक तृप्ति से आएगी। समृद्धि पर्याप्त नहीं है, सौम्य जीवन पर्याप्त नहीं है। आप सदैव खुश रहना चाहते हैं। अपने भीतर ईश्वर को पकड़ो और महसूस करो कि आत्मा ही दिव्यता है। आपको निश्चित रूप से अपनी बुद्धि के सर्वोच्च प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम होना चाहिए, मैं कहाँ से आया? ईश्वर और अमरता मिथक नहीं है। खुद को एक नश्वर प्राणी मानते हुए मर जाना आपके भीतर मौजूद आत्मा का सबसे बड़ा अपमान है। भगवान के पुत्रों, तुम कब तक अपने आप को मृत्यु की हंसिया से कुचलते रहोगे क्योंकि तुमने अपने जीवन काल में माया, अज्ञान पर विजय पाने का कभी प्रयास नहीं किया। तर्क मनुष्य को ईश्वर को खोजने की शक्ति देता है। श्री परमहंस योगानंद जी, एक ईश्वर है। उन्होंने मनुष्य को स्वतंत्रता, शक्ति और तर्क दिया है। तर्क के उपहार के कारण मनुष्य प्रभु को पा सकता है। अपना समय केवल जीवन के साथ खेलने और ईश्वर को न पाने में व्यतीत करना अपने भीतर दैवीय प्रदत्त शक्ति को बर्बाद करना है। तर्क की कुंजी का प्रयोग करें। ये पत्थरों और जानवरों में नहीं पाया जाता है। ईश्वर ने मनुष्य को तर्क दिया कि वह नश्वरता के भ्रम से मुक्ति पा सके। यदि आप अपने विवेक को अहंकार और गलत आदतों के कारण कुचलने देते हैं तो फिर क्या होगा? यदि लोग आपकी इच्छा के आगे झुकेंगे तो क्या होगा? खुशी अभी भी आपसे दूर है। इसीलिए जब माया ने उसे साधु संत को प्रलोभित करने की कोशिश की तो साधु संत ने माया के बजाय परमेश्वर को चुना। साधु को एहसास हुआ कि हालांकि सांसारिक शक्ति में कई आकर्षण हैं, लेकिन ये टिकती नहीं है।
उसने इस ब्रह्मांड की सारी दौलत से बढ़कर कुछ पाया था। जिन चीज़ों की अधिकांश मनुष्य इच्छा करते हैं वे नाशवान हैं, परंतु परमेश्वर साधु को कभी नहीं छोड़ेगा। वह अभी भी सर्वव्यापी दिव्य साम्राज्य का आनंद ले रहा है। तो क्या हम में से प्रत्येक को वह जीवन चुनना चाहिए जो ईश्वर की ओर ले जाता है? आप आत्मा को दफन करके जन्म जन्मांतर तक पदार्थों में सोकर कष्ट और मृत्यु के दुख स्वप्न से भयभीत करके दंडित कर रहे हैं। एहसास करो कि तुम आत्मा हो। याद रखें कि आपकी भावना के पीछे की भावना, आपकी इच्छा के पीछे की इच्छा, आपकी शक्ति के पीछे की शक्ति, आपकी बुद्धि के पीछे की बुद्धि अनंत भगवान है। दिल की भावना और दिमाग को सही संतुलन में मिलाएं। शांति के महल में बार बार सांसारिक उपाधियों से तादात्म्य त्यागें और अपने दिव्य राजत्व का एहसास करने के लिए गहरे ध्यान में उतरें। अपने भीतर देखो। याद रखें, अनंत हर जगह है। अतिचेतनता में गहराई से गोता लगाकर आप अपने मन को अनंत काल तक गति दे सकते हैं। मन की शक्ति से आप सबसे दूर स्थित तारे से भी आगे तक जा सकते हैं। मन की सर्चलाइट अपनी अतिचेतन किरणों को सत्य के अंतरतम हृदय में फेंकने के लिए पूरी तरह सुसज्जित है। ऐसा करने के लिए इसका उपयोग करें। याद रखें, यह आप ही हैं जिन्हें स्वर्ग के राज्य की यात्रा करनी है। यह विशेष डिलीवरी द्वारा आपके पास नहीं आएगा। प्रत्येक व्यक्ति को अपना रास्ता अकेले ही तय करना होता है। इस दिन से अपने हृदय में ईश्वर को पाने का संकल्प करें। तुम्हें केवल शब्दों की अस्थायी प्रेरणा से कहीं अधिक देना चाहता हूँ। मैं सीधे आपके आध्यात्मिक अंधकार में ज्ञान के तारे बनाना चाहता हूँ, ताकि उनकी फूटती रोशनी से आप स्वयं देख सकें कि मैंने क्या कहा है। दो रास्ते, गतिविधि और ध्यान। संक्षेप में, ईश्वर प्राप्ति के लिए मूल रूप से दो दृष्टिकोण हैं, बाहरी मार्ग और आंतरिक या पारलौकिक मार्ग। बाहरी रास्ता है सही गतिविधि, ईश्वर में केंद्रित चेतना के साथ मानव जाति से प्यार करना और उसकी सेवा करना। पारलौकिक मार्ग गहन गूढ़ ध्यान द्वारा है। दिव्य तरीके से आप उन सभी चीज़ों का एहसास करते हैं जो आप नहीं हैं और उसे खोजते हैं जो आप हैं। मैं सांस नहीं हूँ, मैं शरीर नहीं हूँ, न हड्डियाँ हूँ, न मांस हूँ। मैं मन या भावना नहीं हूँ। मैं वह हूँ जो सांस, शरीर, मन और भावना के पीछे है।
जब आप इस दुनिया की चेतना से परे जाते हैं, ये जानते हुए कि आप शरीर या मन नहीं हैं, और फिर भी इतना जागरूक होते हैं कि पहले कभी नहीं था कि आपका अस्तित्व है, वह दिव्य चेतना ही आप हैं। आप वह हैं जिसमें ब्रह्मांड की हर चीज़ निहित है। जब आप आंखें बंद करते हैं तो अंधेरे के पीछे क्यों नहीं पूछते? वह जगह तलाशने लायक है। और ज्योति अंधियारे में चमकती है और अंधेरे ने इसको समाविष्ट नहीं किया। विशाल रोशनी और ब्रह्मांडीय शक्तियां वहां घूम रही हैं। अनंत आनंद के आकाश खुल जाएंगे। समाधि एक आनंददायक अनुभव है, एक शानदार रोशनी है जिसमें आप आनंद और आनंद के विशाल बिस्तर पर तैरते अनगिनत संसारों को देखते हैं। उस आध्यात्मिक अज्ञान को दूर करें जो आपको ये सोचने पर मजबूर करता है कि यह नश्वर जीवन वास्तविक है। ईश्वर में शाश्वत समाधि में अपने लिए ये खूबसूरत अनुभव प्राप्त करें। प्रकाश की आभा, शाश्वत आनंद के आकाश आपके लिए खुल जाएंगे। सभी महान शिक्षक घोषणा करते हैं कि इस शरीर के भीतर अमर आत्मा है, उसकी एक चिंगारी है जो सभी को कायम रखती है। जो अपनी आत्मा को जानता है वह इस सत्य को जानता है, मैं हर सीमित चीज से परे हूँ। अब मैं देखता हूँ कि आत्मा अपने नित नए आनंद के साथ अंतरिक्ष में अकेली है, उसने स्वयं को प्रकृति के विशाल शरीर के रूप में व्यक्त किया है। मैं सितारे हूँ, मैं लहरें हूँ, मैं सबकी जिंदगी हूँ, मैं सभी दिलों की हंसी हूँ, मैं फूलों के चेहरे और हर आत्मा की मुस्कान हूँ। मैं वह बुद्धि और शक्ति हूँ जो सारी सृष्टि को कायम रखती है। एहसास है कि मेरे शब्द तुम्हारे भीतर स्पंदित होते रहें, परंतु यदि तुम भ्रम में पड़े रहो तो तुम्हें इसका ज्ञान न होगा। यदि तुम जागोगे तो तुम सचेत हो जाओगे कि जो सत्य मैंने कहा है वह सदैव तुम्हारी आत्मा में स्पंदित होता रहता है। ध्यान करें, यह मुक्तिदायक पाठ सीखें, अब और इंतजार न करें। मैं यहाँ सांसारिक उत्सवों से आपका मनोरंजन करने के लिए नहीं, बल्कि आपकी अमरता की सोई हुई स्मृति को जगाने के लिए आया हूँ। जो लोग भ्रम में रहते हैं उन्हें कितनी पीड़ा होती है, इसका तुम्हें एहसास नहीं होता। मैं तुम्हारे लिए कष्ट सहता हूँ और तुम्हें यह एहसास दिलाने में मदद करने के लिए सब कुछ करूँगा कि रोशनी तुम्हारे भीतर है। अपने आप को हमेशा के लिए मुक्त करें।